नमस्कार दोस्तों, कल 24 अप्रैल 2024 को b.ed vs ded भर्ती मामले में जबलपुर हाई कोर्ट मध्य प्रदेश की तरफ से बड़ा फैसला जो है वो रिजर्व किया गया है। इस मामले में फैसले को सुरक्षित कर लिया गया है। तो मामले में क्या हुआ है, क्या-क्या चीज़ें अधिवक्ताओं ने कही है, क्या तर्क निकल कर आ रहे हैं, क्या चीज़ें समझ में आ रही हैं, किनकी नियुक्तियां सही हैं कि नहीं सही हैं, बीएड डिग्री धारक जो धारी हैं उनकी नियुक्ति देने का जो मामला था वो सुरक्षित रहेंगे कि नहीं रहेंगे, क्या चीज़ें होने वाली हैं, इसको लेकर इस वीडियो में डिटेल से जानकारी आपको देखने को मिलेगी। तो वीडियो में धैर्य के साथ बने रहिए, वीडियो को भी लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। वीडियो के शुरुआत में ही हम आपको जानकारी दे दें कि ये जो मामला सुरक्षित हुआ है जबलपुर हाई कोर्ट के माध्यम से, ये आपको मई फर्स्ट वीक में इसका जो फाइनल ऑर्डर है वो देखने को मिल जाएगा। ठीक है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब इसलिए कर लीजिए ताकि मई के फर्स्ट वीक में जैसे ही इसका ऑर्डर आए तो ऑर्डर में क्या लिखा हुआ है स्पष्ट तौर पर आप जान सकें। सही और सटीक हम यहाँ पर जो आपको जानकारी इसके बारे में देंगे। आज के इस वीडियो में ये देखेंगे कि सुनवाई में क्या-क्या चीज़ें हुई हैं। तो दोस्तों, इस समाचार पत्र के माध्यम से बहुत कुछ स्पष्ट किया गया है, बहुत सारी स्थितियां जो हैं वो बताई गई हैं। जैसे कि मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने प्राथमिक शिक्षक के पद पर बीएड डिग्रीधारियों को नियुक्ति देने संबंधी मामले में अपना फैसला सुरक्षित कर लिया है। मामले की पिछली सुनवाई के दौरान न्यायालय ने तुलनात्मक चार्ट पेश करने के निर्देश दिए थे। मामले में बुधवार को जस्टिस सील नागू व जस्टिस अमरनाथ केसरवानी की युगल पीठ के समक्ष सरकार की योग ओर से समय की चाह रखी गई थी। हम आपको एक बड़ी अपडेट ये दे दें कि मध्य प्रदेश सरकार की तरफ से जो सीनियर अधिवक्ता थे वो बहुत ही कल ये मांग कर रहे थे कि सर इस पर एक नई डेट दी जाए, साफ तौर पर। और वही चीज़ें देखिए यहाँ पर देखने को मिल रही हैं कि समक्ष जो है सरकार की ओर से समय की यहाँ पर राहत मांगी जा रही थी, यानी और समय मांगा जा रहा था। बहुत सारी बहुत जो है प्रेशर बनाकर रखा गया था न्यायालय के ऊपर कि हमको समय दे दीजिए, लेकिन न्यायालय ने साफ कहा था कि हम समय नहीं देंगे, आप अपना पक्ष नहीं रखना चाहते हैं आप मत रखिए। जो पार्टी है, जो डीएड की पार्टी है यानी कि deled btc की पार्टी है उनका बात हम सुन लेते हैं, और जो बीएड की पार्टी है उनका बात सुन लेते हैं, और हम ऑर्डर को आज ही रिजर्व करेंगे और इस पर फैसला हम देंगे। तब जब सरकारी अधिवक्ताओं ने यह सुना कि नहीं अब जज साहब जो है मामले को आज सुरक्षित करके ही रहेंगे, तब जाकर उन्होंने अपनी बात यहाँ पर रखी थी। तो सरकार कहीं ना कहीं अभी भी मामले को जो है वो लंबा खींचना चाह रही थी, क्योंकि सरकार को डर कहीं ना कहीं सता रहा है कि ऐसा ना हो कि हमारे राज्य में जो बीएड चयनित है वो बाहर हो जाएं, क्योंकि अभी लोकसभा का चुनाव भी चल रहा है और ऐसे में अगर बाहर होने का आदेश आ जाएगा तो बहुत बड़ी मुसीबत भी उत्पन्न हो सकती है। देखिए आगे क्या बताया गया है।
जिस पर न्यायालय ने कहा कि यदि सरकार कोर्ट को सहयोग नहीं करना चाहती है, देखिए मैंने जो बात कही वहीं पर बताई जा रही है। न्यायालय ने कहा कि यदि सरकार कोर्ट को सहयोग नहीं करना चाहती है तो कोई बात नहीं, याचिकाकर्ताओं को सुनकर न्यायालय अपना फैसला देगी। देखिए साफ तौर पर जब जज साहब ने ये बात कह दी तब जाकर सरकार के जो महाधिवक्ता थे, ठीक है, देखिए यहाँ पर तब जाकर सरकार के जो महाधिवक्ता थे उन्होंने अपना पक्ष रखा। जब उन्होंने जान लिया कि भाई अब नई डेट तो नहीं मिलेगी, पक्ष जो रखना है रख दो, ठीक है, अन्यथा पता लगा कि सरकार का पक्ष और कमजोर हो जाए, इसलिए उन्होंने फिर पक्ष रखा बीएड की तरफ से, और न्यायालय ने अपना फैसला फाइनली कल सुरक्षित कर लिया। मई के फर्स्ट वीक में सुरक्षित फैसला आ जाएगा। उल्लेखनीय है कि सैकड़ों डीएलएड छात्रों की ओर से मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में याचिका दायर कर प्राथमिक शिक्षक के पद पर बीएड डिग्री धारकों को नियुक्ति देने को चुनौती जो है वो यहाँ पर दी गई है, जिनकी ओर से कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने 8 नवंबर 2023 को प्राथमिक शिक्षक के पद पर नियुक्ति के लिए बीएड डिग्री धारकों को अयोग्य घोषित किया। ये 8 नवंबर नहीं है, 11 अगस्त है, ठीक है, यहाँ पर एक गलत डेट प्रिंट है, 11 अगस्त 2023 की बात बताई गई। इस फैसले के स्पष्टीकरण के लिए मध्य प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के पुनर्विचार याचिका दायर की थी, जबकि राज्य सरकार ने शपथ पत्र दाखिल कर बताया था कि प्राथमिक शिक्षकों के कुल इक्कीस हज़ार नौ सौ बासठ नियुक्तियों में से ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी बीएड अभ्यर्थी हैं। यानी कि जो ये इक्कीस हज़ार नौ सौ बासठ नियुक्तियां मध्य प्रदेश में हुई हैं, इसमें से ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी जो शिक्षक नियुक्त हुए हैं वो बीएड के हैं। तो यानी इन ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी बीएड शिक्षकों पर जो खतरा है वो मंडरा रहा है। फिर देखिए आगे क्या चीज़ें बताई गई हैं। शेष पद डीएलएड उम्मीदवारों से भरे गए हैं। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद प्रतीक्षा सूची में से दो सौ चौरासी बीएड डिग्री वाले अभ्यर्थियों को नियुक्त किया गया है। याचिकाकर्ताओं की ओर से अधिवक्ता रामेश्वर पी सिंह ने पक्ष रखते हुए बताया कि पुनर्विचार याचिकाओं में सुप्रीम कोर्ट ने 8 अप्रैल 2024, ये देखिए जो 8 अप्रैल को आदेश आया है, 8 अप्रैल 2024 को स्पष्ट किया है कि 8 नवंबर 2023 के बाद प्राथमिक शिक्षकों के रूप में बीएड डिग्रीधारियों की नियुक्ति पूर्णतः अवैधानिक है। ये 8 नवंबर नहीं है, 11 अगस्त 2023 की बात की गई है यहाँ पर, ठीक है। अब यहाँ पर बताया गया है कि जो नियुक्ति उक्त दिनांक के पूर्व की गई है और जिनमें हाई कोर्ट का अंतरिम आदेश बरकरार है, उनकी वैधानिकता के संबंध में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट फैसला अब करेगा। उक्त मामले में सुको के फैसले, सुप्रीम कोर्ट की बात कही, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद न्यायालय ने तुलनात्मक चार्ट पेश करने के निर्देश पिछली सुनवाई पर दिए थे। मामले में बुधवार को आगे हुई सुनवाई के पश्चात न्यायालय ने अपना फैसला सुरक्षित किया। कुल मिलाकर दोस्तों अगर यहाँ से हम बात को समझें तो बीएड को लेकर जो पक्ष है वो यहाँ पर कमज़ोर दिखता दिख रहा है यहाँ पर। बाकी बीएड के जो अधिवक्ता थे उन्होंने भी अपना पक्ष रखा है, डीएड, बीटीसी, डीएलएड के जो अधिवक्ता थे उन्होंने भी अपना पक्ष रखा है। सरकार के महाधिवक्ता थे उन्होंने भी जो है अपना पूरा पक्ष जो है सरकार की तरफ से जो चीज़ें होनी चाहिए वो उन्होंने पूरी तरह से रख दिया है, ठीक है। और बातें यहाँ पर देखिए पूरी तरह से ये क्लियर हो गया है इस कटिंग के माध्यम से, ये चीज़ें तो स्पष्ट हो गई हैं कि मध्य प्रदेश में ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी जो बीएड शिक्षक हैं वो नौकरी पाए हुए हैं, इन्हीं की नौकरी जो है खतरे में। अब मई के फर्स्ट वीक में, मई के फर्स्ट वीक में जब ऑर्डर आएगा तो ये कंफर्म हो जाएगा कि ये ग्यारह हज़ार पाँच सौ तिरासी जो बीएड शिक्षक हैं ये आगे भी भविष्य में नौकरी करते रहेंगे या नहीं करते रहेंगे। क्योंकि दोस्तों आ, सुप्रीम कोर्ट की बात जो की गई है, सुप्रीम कोर्ट यानी कि 8 अप्रैल 2024 वाले जो आदेश की बात की गई है, इस आदेश में ये तो कहा गया है कि 11 अगस्त 2023 से पहले जितने भी नियुक्त बीएड के शिक्षक हैं वो अपनी नौकरी में बरकरार रहेंगे, लेकिन उसके साथ शर्त भी जोड़ी गई है। पहली शर्त कि जो विज्ञापन जिस भी राज्य में आया हो उस विज्ञापन को चैलेंज ना किया गया हो, जबकि मध्य प्रदेश में चैलेंज किया गया था, ठीक। उनकी जो भर्ती है वो सब्जेक्ट टू आउटकम नहीं होनी चाहिए, वो भी है। साथ में उनके जो बीएड डिग्री धारक हैं जो उसमें नौकरी पाए हैं उनको वहाँ के न्यायालय के माध्यम से अयोग्य ठहराया ना गया हो, जबकि सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट में इनकी जो आईए गई थी उसमें इनको अयोग्य ठहरा दिया गया था, समझ रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये सभी जो है माइनस पॉइंट जो है मध्य प्रदेश के बीएड शिक्षकों के लिए है। सच मैं आपको बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग बहुत सारी चीज़ें कहेंगे, बहुत सारे कमेंट करेंगे, बहुत सारे तर्क बताएंगे कि ऐसा नहीं है वैसा नहीं है, लेकिन ये सभी माइनस पॉइंट है। और मैं यहाँ पर ये नहीं चाहता कि बीएड चयनित बाहर हो जाए, क्योंकि उनकी भी भविष्य है, उनका भी नौकरी है बाहर होने का मैं नहीं चाहता। लेकिन जो तर्क है, जो सत्य है, वो हमने आपके साथ शेयर किए। बाकी सब चीज़ें जो है वो मई फर्स्ट वीक में स्पष्ट हो जाएंगी, क्योंकि जानकारी ये मिली है कि मई फर्स्ट वीक में इसका फाइनल दोस्तों जो ऑर्डर है वो जारी हो जाएगा और ये कंफर्म हो जाएगा कि मध्य प्रदेश में जो चयनित बीएड हैं वो आगे अपनी नौकरी में बरकरार रहेंगे या नहीं रहेंगे। अगर ये नौकरी में बरकरार रहेंगे तो समझ लीजिए सभी राज्यों में बीएड शिक्षकों की नौकरी बच जाएगी।